हेलो एवरीवन, आज की हमारी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे trading, advantages of screen based trading and trading network. तो फर्स्ट टॉपिक है जो हमारा वो Trading है। अगर हम नॉर्मल टर्म्स में बात करें Trading क्या है, जहाँ पर बायर और सेलर मीट करते हैं, ठीक है, वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज को एक्सचेंज करते हैं। बट यहाँ हम किसकी बात कर रहे हैं, Securities market की। यहाँ पर हम क्या ट्रेड करेंगे, Securities. बायर्स और सेलर्स जो हैं वो किस में डील करेंगे, Securities में। ओके, तो जो पास्ट में क्या होता था, हमारा Trading सिस्टम कैसे वर्क करता था, ओपन आउटक्राई सिस्टम पे। इसमें क्या होता है, क्या होता था कि जो ब्रोकर्स है वो हमारे एक पॉइंट पे असेंबल होते थे, ठीक है, सेंट्रल लोकेशन पे, जिसे यूजुअली कहा जाता था एक्सचेंज Trading रिंग, और वहाँ पर वो ट्रेड करते थे एक दूसरे से। बट ये काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग था, इनएफिशिएंट था, और इसमें वॉल्यूम पे लिमिट्स होती थी कि मतलब एक टाइम पे कितने लोग वहाँ पर आ जाएंगे, कैसे ट्रेड करेंगे, तो ये काफ़ी प्रॉब्लम्स अराइज हुई। तो इन्हीं को ओवरकम करने के लिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने इंट्रोड्यूस किया nation wide online fully automated screen based trading system, जिसे कहते हैं एस बी टी एस। ये इससे क्या हुआ, एफिशिएंसी आई, लिक्विडिटी आई और ट्रांसपेरेंसी आई। इस सिस्टम में क्या होता है, जो Trading मेंबर है वो पंच कर देता है कंप्यूटर में ऑर्डर, ठीक है, जो भी वो उसे Securities चाहिए और जिस प्राइस में वो ट्रांजैक्ट करना चाहता है, और जो ट्रांजैक्शन है वो एग्जीक्यूट हो जाती है जैसे ही उसे एक मैचिंग बाय और सेल ऑर्डर मिल जाता है काउंटर पार्टी से। काउंटर पार्टी का यहाँ मतलब है बायर के लिए सेलर एंड सेलर के लिए बायर। ओके, अब बात करते हैं Screen Based Trading के एडवांटेजेस क्या हैं। Screen Based Trading बहुत ही अच्छा है, क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो Screen Based Trading है, that means आप कहीं पर भी बैठे हो वहाँ से Trading कर सकते हो, ठीक है, इन कोई भी आपकी जोग्राफिकल लोकेशन है, ठीक है। अच्छा, बट फर्स्ट पॉइंट जो है हमारा इसमें वो बताता है स्ट्रिक्ट प्राइस टाइम प्रायोरिटी पे ये वर्क करता है। तो सबसे पहले बताया प्राइस के बारे में। अगर मैं एक सिक्योरिटी परचेज करना चाहती हूँ हंड्रेड रुपीज़ में, ठीक है, वही मेरी फ्रेंड वही सिक्योरिटी परचेज करना चाहती है वन हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ में, तो किसकी सिक्योरिटी कंसिडर होगी? सेलर जो है वो किसको सेल करना चाहेगा सिक्योरिटी? ऑब्वियसली जो उसे ज़्यादा पे करेगा, दैट इज़ माई फ्रेंड जो वन हंड्रेड फाइव रुपीज़ में देना चाहती है। तो ये हो गया हमारा प्राइस का कॉन्सेप्ट, ठीक है। Then comes time concept. Time का क्या है कि जैसे मैं और मेरी फ्रेंड दोनों हम लोग हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ में परचेज करना चाहते हैं एक सिक्योरिटी, तो जो किसका ऑर्डर कंसिडर होगा वो कैसे पता चलेगा? वो ऐसे कि जिसने पहले ऑर्डर प्लेस किया होगा। मान लो मैंने नाइन ओ क्लॉक करा एंड मेरी फ्रेंड ने नाइन फाइव पे किया, तो नाइन ओ क्लॉक पर जिसने, जैसे कि मैंने ऑर्डर प्लेस करा तो मेरा ऑर्डर जो है वो कंसिडर होगा।
Now comes जो हमारी प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है वो भी इसमें इनकॉर्पोरेट हो जाती है प्रिवेलिंग प्राइसेस के साथ, जिससे इंफॉर्मेशनल एफिशिएंसी आती है मार्केट्स में। इससे और क्या होता है कि जैसे कि मैंने पहले बताया था कि ये कोई भी जोग्राफिकल लोकेशन में है आप तो वहाँ से आप ट्रेड कर सकते हैं, तो इससे लिक्विडिटी जो है इम्प्रूव होती है मार्केट की। देन इसमें जो है हमारे एक्सेप्ट हो जाते हैं ऑर्डर्स, बड़े भी छोटे भी, मतलब ज़्यादा अगर हमें ऑर्डर देना है बड़ा या छोटा। और इसमें क्या है हमारी आइडेंटिटी जो है वो आइडेंटिटी जो है हमारी वो रिवील नहीं होगी और सबको इक्वल एक्सेस मिलेगा, ठीक है। और क्या है इसमें परफेक्ट ऑडिट ट्रायल भी होता है, जिससे कोई भी डिस्प्यूट्स वगैरह है वो हमारे रिजॉल्व करा दिए जाते हैं जो भी ट्रेड एग्जीक्यूशन में आते हैं। Okay, then comes trading network. Trading network का मतलब है एक नेटवर्क बना हुआ है कि वो कैसे Trading होगी। तो वो कैसे होता है कि एक इन्वेस्टर है, वो इन्फॉर्म करता है ब्रोकर को कि मेरे लिए आप ऑर्डर प्लेस कर दो, ठीक है, मेरे बिहाफ पे। ब्रोकर क्या करेगा, ऑर्डर एंटर करेगा अपने पर्सनल कंप्यूटर से। ये सिग्नल जाएगा सैटेलाइट के थ्रू NSE के ऑफिस में जो कंप्यूटर है, मेन फ्रेम जो कंप्यूटर है उस पर। इसी का मैसेज जो है रिस्पेक्टिव मेंबर के पास ब्रॉडकास्ट हो जाएगा। फिर ऑर्डर कंफर्मेशन मैसेज इमीडिएटली आ जाता है, ठीक है, ब्रोकर के पीसी पे। अब क्या होगा, जो ऑर्डर है ये मैच करेगा, अगर तो अगर एग्जिस्टिंग ऑर्डर कोई है तो उससे मैच कर लेगा, अगर नहीं है तो कोई एक्टिव ऑर्डर का वेट करेगा। जैसे मान लो कि मेरे को नाइन्टी रुपीज़ का शेयर चाहिए, बट अभी मार्केट में उस कंपनी का नाइन्टी रुपीज़ का नहीं है शेयर अवेलेबल, तो वो क्या करेगा, नए ऑर्डर का, एक्टिव ऑर्डर का वेट करेगा। फिर जो है ऑर्डर मैचिंग होगी, फिर जो है मैसेज हमारा ब्रॉडकास्ट हो जाएगा रिस्पेक्टिव मेंबर के पास। देन Trading सिस्टम जो है हमारा स्ट्रिक्ट प्राइस टाइम प्रायोरिटी के ऊपर चलता है, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको पहले क्वेश्चन में कि प्राइस टाइम प्रायोरिटी है क्या। ओके, देन सिमिलर प्राइस, जैसे मैंने बताया था कि जो सिमिलर प्राइस के ऑर्डर्स है वो कैसे फिर देखे जाते हैं, टाइम के बेस पे, ठीक है। अब orders are matched automatically by the computer. Orders जो है हमारे कौन मैच कर देता है, कंप्यूटर अपने आप। इससे क्या होता है, जो हमारा सिस्टम है वो ट्रांसपेरेंट है, ऑब्जेक्टिव और फेयर है, ठीक है। इन्वेस्टर्स जो हैं वो अपने ऑर्डर्स को देख सकते हैं जो भी उन्होंने Trading मेंबर्स के साथ प्लेस किया है। और नेशनल एक्सचेंज ने ऑटोमेटेड Trading में जो है हमारा नीट सिस्टम में क्या प्रोवाइड किया है, O E C L O B, that is open electronic consolidated limit order book. ये लिमिट ऑर्डर बुक बताती है कि जो भी हमारे ऑर्डर्स स्टोर्ड हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। और ये जो ऑर्डर बुक है वो विजिबल है, सब मार्केट पार्टिसिपेंट्स इसे देख सकते हैं, इसलिए इसको ओपन बुक कहा जाता है। Thank you so much, will be back with more videos soon.